सब्जी बेचने का व्यापार क्या है? What is vegetable business? जहां तक सब्जी बेचने के व्यापार की बात है, यह एक बेहद ही सरल एवं आम व्यापार है। इसमें उद्यमी sabji mandi या किसानों से सब्जी खरीद रहा होता है और उस खरीदी हुई सब्जी को खरीदे गए दामों से थोड़े उच्च दामों पर अपने ग्राहकों को बेच रहा होता है। चूंकि सब्जियों में अधिकतर सब्जियां ऐसी होती हैं जो समय पर नहीं बिकी और उन्हें उचित देखभाल प्राप्त नहीं हुई तो वह खराब भी हो सकती है। शायद यही कारण है कि कुछ लोग Vegetable Business को थोड़ा जोखिम भरा बिजनेस भी मानते हैं। लेकिन सब्जी की मांग हर जगह उपलब्ध होने के कारण और इसे बेहद कम निवेश के साथ शुरू किए जाने वाले गुण के चलते इस तरह के व्यवसाय को शुरू करने की भी लालसा अधिकतर लोगों की रहती है। यानी कि किसी स्थान, दुकान से सब्जी बेचने का काम ही सब्जी बेचने का व्यापार कहलाता है। सब्जी बेचने का व्यापार कैसे शुरू करें? How to start vegetable business in India. Vegetable business यानी कि सब्जी के व्यापार को उद्यमी दो तरीके से शुरू कर सकता है। उद्यमी चाहे तो सब्जी का थोक व्यापार शुरू कर सकता है या फिर चाहे तो रिटेल व्यापार शुरू कर सकता है। फर्क सिर्फ इतना है कि थोक व्यापार में उद्यमी को बड़े पैमाने पर सब्जियां खरीदकर सब्जी के फुटकर विक्रेताओं को बेचनी होंगी, जबकि सब्जी के रिटेल व्यापार में उद्यमी को सब्जियां सीधे उपभोक्ताओं को बेचनी होंगी और थोक व्यापार शुरू करने में बड़ा निवेश करना होगा। तो आइए जानते हैं कि कैसे कोई व्यक्ति खुद का सब्जी बेचने का व्यापार शुरू कर सकता है। एक, स्थानीय रिसर्च करें। Vegetable Business शुरू करने से पहले उद्यमी को स्थानीय तौर पर बहुत सारी बातों पर रिसर्च करनी आवश्यक होती है। इसमें सबसे पहली बात यह है कि उद्यमी सस्ते दामों में सब्जी खरीदेगा कहाँ से। इसके अलावा उस एरिया विशेष में होटल, ढाबों एवं अन्य भोजनालयों की क्या स्थिति है, क्योंकि अक्सर देखा गया है कि होटल, ढाबे, भोजनालय इत्यादि सब्जियों की बड़ी पैमाने पर खरीदारी करते हैं। इसलिए एक ऐसा एरिया जहां पर इनकी संख्या अधिक हो, सब्जी के व्यापार चलने की अधिक संभावना होती है। वैसे देखा जाए तो सब्जी का व्यवसाय एक ऐसा व्यवसाय है जिसके आंशिक ग्राहक हर जगह मौजूद हैं, लेकिन इसके बावजूद भी उद्यमी को उस एरिया विशेष में प्रतिस्पर्धा का मूल्यांकन करना भी अति आवश्यक है। प्रतिस्पर्धा का मूल्यांकन करने के लिए उद्यमी को उस एरिया विशेष में उपलब्ध सब्जी की दुकानों की संख्या एवं उस एरिया में आने वाले अनुमानित ग्राहकों की संख्या की जानकारी होना भी आवश्यक है। दो, रिटेल या थोक व्यापार का निर्णय लें। Choose types of vegetable business. अब जब उद्यमी द्वारा स्थानीय स्तर पर रिसर्च कर ली गई हो और उस आधार पर वह Vegetable Business करने का निर्णय ले चुका हो, तो उसके बाद उद्यमी का अगला कदम इस बात को लेकर होना चाहिए कि वह इस तरह का यह व्यापार थोक स्वरूप में शुरू करना चाहता है या फिर रिटेल या फुटकर स्वरूप में।
यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि सब्जी का थोक व्यापार शुरू करने में उद्यमी को फुटकर व्यापार की तुलना में अधिक निवेश करने की आवश्यकता होगी। इसके अलावा फुटकर व्यापार में जहां उद्यमी सब्जी अंतिम उपभोक्ता को बेच रहा होता है, वहीं थोक व्यापार में फुटकर विक्रेता उसके ग्राहक होते हैं। थोक व्यापार शुरू करने के लिए उद्यमी को उस एरिया विशेष की प्रसिद्ध सब्जी मंडी में दुकान लेने की आवश्यकता हो सकती है, क्योंकि आसपास के किसान अपनी सब्जी बेचने एवं फुटकर विक्रेता भी सब्जी लेने उसी सब्जी मंडी में आएंगे। जबकि सब्जी का फुटकर व्यापार शुरू करने के लिए उद्यमी स्थानीय बाजार में कहीं दुकान, रेहड़ी या फिर तिरपाल डालकर भी सब्जी बेच सकता है। इसलिए अब उद्यमी को इस बात का निर्णय लेना होता है कि वह Vegetable Business को किस स्वरूप में शुरू करने की योजना बना रहा है। तीन। दुकान या रेहड़ी, चूज Stall और Shop for Vegetable Business. अब यदि उद्यमी ने इस बात का निर्णय ले लिया है कि वह थोक विक्रेता के तौर पर काम करेगा या फिर फुटकर विक्रेता के, तो अब उद्यमी का अगला कदम उसी आधार पर दुकान, रेहड़ी, जगह इत्यादि का प्रबंध करने का होना चाहिए। यदि उद्यमी थोक व्यापारी के रूप में सब्जी बेचने का व्यापार करना चाहता है तो उसे किसी प्रसिद्ध सब्जी मंडी में दुकान लेने की आवश्यकता होगी ताकि वह किसानों से सब्जी खरीदकर फुटकर विक्रेताओं को उसे लाभकारी दामों में बेच सके। लेकिन यदि उद्यमी फुटकर व्यापारी के तौर पर Vegetable Business शुरू करना चाहता है तो वह किसी रेहड़ी, पहले से बनी बनाई दुकान, किसी जगह विशेष में तिरपाल ओढ़कर भी सब्जी बेच सकता है। हर एरिया में कोई ना कोई छोटी बड़ी सब्जी मंडी अवश्य होती है। उस स्थान विशेष में लोग खासकर सुबह शाम सब्जी खरीदने आते हैं। ऐसी जगह पर उद्यमी को दुकान की भी आवश्यकता नहीं होती, बल्कि वह तिरपाल ओढ़कर और नीचे चटाई इत्यादि बिछाकर भी सब्जी बेच सकता है। ऐसा साप्ताहिक बाजारों एवं दैनिक बाजारों में भी होता है, लेकिन इसके लिए इन विक्रेताओं को ठेकेदार या नगर निगम इत्यादि को प्रतिदिन का कुछ शुल्क अदा करना पड़ता है। चार। सब्जी मंडी से सब्जी खरीदें, Purchase Vegetables from local Sabji Mandi. अब यदि उद्यमी ने दुकान, जगह, रेहड़ी इत्यादि का प्रबंध कर लिया हो तो अब उद्यमी को अपना Vegetable Business शुरू करने के लिए सब्जी खरीदने की आवश्यकता होगी। यदि उद्यमी थोक विक्रेता बनकर सब्जी बेचना चाहता हो तो उसे सीधे किसानों या सब्जी वितरकों से सब्जी खरीदने की आवश्यकता होगी, जबकि फुटकर विक्रेता स्थानीय मंडी से सब्जी खरीदकर इसे बेच सकता है। अक्सर इस तरह की सब्जी मंडियां सुबह एवं शाम को ही खुलती हैं, इसलिए फुटकर व्यापार शुरू करने वाला उद्यमी चाहे तो हर सुबह मंडी जाकर सब्जी खरीदे और उसे अपने एरिया में बेचकर पैसे कमाए। पाँच। गली मोहल्लों में सब्जी बेचें, Sell Vegetables and Earn Money. सब्जी खरीदने के बाद उद्यमी का प्रमुख एवं जरूरी मकसद उस सब्जी को जल्दी से जल्दी बेचने का होना चाहिए, क्योंकि जितने कम समय में उद्यमी उस सब्जी को बेच पाने में कामयाब हो पाएगा, उतना ही अधिक लाभ कमाने में भी वह सफल हो पाएगा। और चूंकि उसके ग्राहकों को ताज़ी सब्जी मिलेगी, इस कारण सब्जी विक्रेता के तौर पर उसकी प्रतिष्ठा भी उस एरिया विशेष में बढ़ेगी।
थोक का Vegetable Business करने वाले उद्यमी के पास फुटकर विक्रेता खुद ही सब्जी लेने आएंगे, इसलिए उद्यमी को बहुत अधिक मार्केटिंग करने की आवश्यकता तो नहीं होगी। लेकिन इस व्यवसाय में एक ग्राहक उद्यमी का स्थायी ग्राहक भी बन सकता है, इसलिए सभी ग्राहकों के साथ नम्रता एवं शिष्ट होकर पेश आना अत्यंत आवश्यक है। यह दोनों स्वरूपों फुटकर एवं थोक में लागू होता है। आज आपने जाना कि आप सब्जी बेचने का व्यापार कैसे शुरू करें। अगर आपको इस वीडियो से जुड़े कुछ और प्रश्न पूछने हैं तो आप हमसे नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आपको हमारी यह पोस्ट अच्छी लगी तो इसको अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, जिससे उनको भी इसके बारे में अच्छे से पता चल।